दोस्तों, अब तक शायद आपने हवाई जहाज को ही आसमान में उड़ते हुए देखा होगा, पर अगर मैं आपसे ये कहूँ कि बिल्कुल उसी तरह से एक कार को भी आसमान में उड़ाया जा सकता है, तो ये आपको हैरान कर देने वाला और दिलचस्पी भरा विषय हो सकता है। पर दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक ये सुनने में आ रहा है कि इन फ्लाइंग कार के ऊपर रिसर्च चल रही है। दोस्तों, ज़रा आप सोच कर देखिए, जब आप इस कार में बैठे होंगे तो आपको कैसा फील होगा। इसी वजह से आज मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए फ्लाइंग कार की दुनिया में लेकर जाने वाला हूं। हेलो गाइज, मेरा नाम है दीप और आप देख रहे हैं the technical fact of India. तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सड़क के ऊपर दौड़ती हुई कार का अचानक हवा में उड़ना, ये देखकर शायद आपको ऐसा लगेगा कि जैसे किसी साइंस फिक्शन मूवी का सीन चल रहा है। लेकिन दोस्तों, ये सिर्फ एक कल्पना ही नहीं बल्कि रियल में ऐसा किया जा सकता है। दोस्तों, इस बार के कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक शो 2023 के दौरान एक ऐसे ही फ्लाइंग कार के प्रोटोटाइप को पेश किया गया था। दोस्तों, इस शो में एक ऐसी कार के बारे में बताया गया था जो कि सड़क पे चलने के साथ-साथ हवा में उड़ने की कैपेबिलिटी भी रखती है। यहाँ पर एक अमेरिकन कंपनी aska ने अपने प्रोटोटाइप aska A5 को पूरी दुनिया के सामने प्रेजेंट किया। दोस्तों, ये सबसे पहले एक ऐसा प्रोटोटाइप है जो कि पूरी तरह से फंक्शनल किया गया है। aska A5 दुनिया की पहली ऐसी 4 सीटों वाली कार है जो कि एक बार चार्ज करने पर सड़क मार्ग से और हवाई मार्ग से 402 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकती है। दोस्तों, बड़ी SUV size की इस कार में 4 लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। यहाँ तक कि कंपनी ने इसके लिए ऑन डिमांड राइड सर्विस भी शुरू की है। दोस्तों, कंपनी इस फ्लाइंग कार को एक तरह से अलग-अलग फेज में लॉन्च करेगी। कंपनी का मानना है कि इस कार के ज़रिए अलग-अलग शहरों में लगने वाले भारी ट्रैफिक जाम में भी बिना रुके आरामदेह सफ़र का मज़ा लिया जा सकता है। और जाने कि अगर आप रोड पर कार ड्राइव कर रहे हैं और किसी वजह से भारी ट्रैफिक जाम में फंस जाते हैं तो ऐसे में आपको किसी भी तरह से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप अपनी इस कार को फ्लाइंग मोड पे स्विच करके अपनी जगह से सीधे वर्टिकल टेक ऑफ कर सकते हो। दोस्तों, ये बिल्कुल वैसे ही है जिस तरह से एक हेलीकॉप्टर को हवा में उड़ाया जाता है। हालांकि कंपनी का ये भी कहना है कि aska A5 flying car transport के तरीके को भी बदल कर रख देगी।
और अगर बात की जाए इन फ्लाइंग कार में यूज़ होने वाली पावर के बारे में, तो इसे घरों में और ईवी चार्जिंग स्टेशनों पर चार्ज किया जाएगा। यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस फ्लाइंग कार में इलेक्ट्रिक मोटर, बैटरी पैक के साथ ही रेंज एक्सटेंडर इंजन, जो कि आपके नॉर्मल पेट्रोल स्टेशनों पर बेचे जाने वाले पेट्रोल से भी चलाया जा सकता है। दोस्तों, किसी भी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट में सबसे बड़ा सवाल उसमें सवार लोगों की सेफ्टी को लेकर उठाया जाता है। यहाँ पर कंपनी का कहना है कि उसने aska A5 को सेफ्टी के फैक्ट्स को ध्यान में रखते हुए डिज़ाइन किया है। फॉर एग्जांपल, जैसे कि aska A5 के बड़े विंग किसी भी खतरनाक सिचुएशन में सेफ लैंडिंग के लिए ग्लाइड कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें ड्यूल एनर्जी सोर्सेस दिए गए हैं, जिसकी वजह से ये बैटरी या फिर सामान्य इंजन के ऊपर भी चल सकता है। यहाँ तक कि कभी भी इमरजेंसी पड़ने पर पूरे वाहन को बचाने के लिए बलिस्टिक पैराशूट का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। दोस्तों, मार्केट में सबसे पहले इस फ्लाइंग कार को कैब सर्विस के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। और अगर बात की जाए कि इसे मार्केट में कब तक लॉन्च किया जाएगा, तो कंपनी का कहना है कि साल 2026 के राउंड इसे अमेरिका के कुछ खास शहरों में लॉन्च किया जाएगा और फिर धीरे धीरे यह टेक्नोलॉजी हमारी कंट्री इंडिया में भी अपने पाँव जमा लेगी। दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही और जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much. Okay, bye.